दोस्तों, बच्चों में teething फेज बहुत ही पेनफुल फेज होता है, बहुत पेनफुल पीरियड होता है। इस दौरान होता क्या है कि बच्चों के जबड़े हार्ड हो जाते हैं teething फेज को सपोर्ट करने के लिए, और उन गम्स को फाड़ के तब बच्चों का टीथ निकल रहा होता है। तो वो खुद इमेजिन कीजिए कि वो कितना पेनफुल प्रोसेस है, जिससे कि बच्चे जूझ रहे होते हैं और वो किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते हैं इस चीज़ को। नॉर्मली ये पीरियड छः महीने से लेकर दो साल तक का होता है, लेकिन कुछ बच्चों में ये पीरियड चार महीने से लेकर तीन साल तक भी चल सकता है। अगर आपके बच्चे में दो साल तक भी teething का कोई साइन ना दिखे, दांत ना आए, तो आप डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हैं। कुछ बच्चों में teething लेट होता है, डेढ़ साल तक भी हो सकता है, लेकिन जब वो दांत आने स्टार्ट होते हैं तो एक साथ ही सारे दांत एक के बाद एक आने लगते हैं। पहला क्वेश्चन, बच्चों में teething फेज के सिम्टम्स क्या हैं? तो सबसे पहले तो आप नोटिस कीजिए बच्चे का बिहेवियरल चेंज, यानी अगर बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेबल है, आपको लग रहा है कि वो बहुत अलग बिहेव कर रहा है, बहुत एक्टिव, चिड़चिड़ापन हो रखा है, इरिटेट हो रहा है, हर चीज़ मुंह में ले रहा है, सारे टॉयज अपने मुंह में ले रहा है, चद्दर भी, पिलो भी, जो मिल रहा है वो मुंह में ले रहा है, अपने हाथ को मुंह में लेके हमेशा जो है रगड़े पड़ा है, कोई बॉडी पार्ट, आपका भी बॉडी पार्ट, हाथ या पैर कुछ आता है उसको सक कर रहा है, मुंह में ले रहा है, या फिर उसके मुंह से बहुत ज़्यादा लार बन रहा है, बहुत ज़्यादा लार गिर रहा है, कि खाने के प्रति इच्छा कम हो गई है, एपेटाइट कम हो गई है, कम खा रहा है, दो चार स्पून में ही मन भर जा रहा है, वो खाना नहीं चाह रहा है, या फिर आप देखेंगे कि वो बार बार ब्रेस्ट फीडिंग की डिमांड कर रहा है, इवन बॉटल फीड भी नहीं करना चाह रहा है। Teething के फेज में ये भी देखा गया है कि ज़्यादातर बच्चों में वायरल फीवर, लो टेम्परेचर का और लूज मोशन या डायरिया भी नोटिस किया जाता है। Teething के फेज में बच्चे क्या करते हैं, हर चीज़ अपने मुंह में डालते हैं, मिला वो मुंह में डालते हैं, चाहे उनका हाथ हो, चाहे आपका हाथ, आपके पैर, जहाँ तक वो पहुँचते हैं वो सारी चीज़ें वो मुंह में डालते हैं और सक करते हैं अपने टॉयज़ को, बेड को, एवरीथिंग को। तो उसके आसपास की जितनी चीज़ें हैं वो पूरी तरह से क्लीन हो, उसे सारे टॉयज़, बच्चे के सारे टॉयज़ आपके एकदम क्लीन स्टेरलाइज होने चाहिए। उसको डेली आप बॉयल पानी में निकालिए, जो भी टॉयज़ वो मुंह में रखता है वो सब कुछ। बच्चे का हाथ पैर हमेशा क्लीन रखिए ताकि इन्फेक्शन के चांसेस कम हो। इसी इन्फेक्शन के कारण बच्चे को वायरल या लूज मोशन होता है। तो आप बच्चे की ये परेशानी तो साफ सफाई और स्टेरिलाइजेशन के कारण कम कर सकते हैं। Teething का फेज है, इस फेज में आप बच्चे को क्या डाइट दे सकती हैं जिससे कि बच्चे की परेशानी कम हो। तो ऐसे टाइम में बच्चे को हाई रिच न्यूट्रिएंट वाले फूड देने चाहिए, रिच न्यूट्रिएंट वाले फ्रूट्स और वेजिटेबल्स देने चाहिए। जैसे कि आप एप्पल का प्यूरी दे सकती हैं, वो बच्चे को ईज आउट करता है। बनाना की प्यूरी या फिर बनाना को मैश करके दे सकती हैं, शेक के फॉर्म में दे सकती हैं, वो भी बच्चे को ईज आउट करता है। उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स है, भर भर के कैल्शियम है। बच्चों की इस फेज के दौरान आप ऐसा क्या कर सकती हैं जिससे कि बच्चों की इरिटेशन थोड़ी कम हो, उनको रिलीफ मिले, आराम मिले। तो आप इसके लिए कर क्या सकती हैं कि बच्चों को एक अच्छा क्वालिटी का टीदर दें। कोशिश करें कि सिलिकॉन का टीदर हो। सिलिकॉन का टीदर इसलिए कह रही हूँ मैं क्योंकि सिलिकॉन को स्टेरिलाइज करना, वॉश करना आसान है। टीथर को आप फ्रिज में थोड़ी देर के लिए रख दे देने से पहले, तो क्या है ठंडा हो जाएगा और उसको वो जब गम से चबाएगा इरिटेशन दूर करने के लिए, तो वो उसके लिए एक तरह से कोल्ड पैक का भी काम करेगा और मसाज भी करेगा। तो वो बच्चे को की गम्स को बहुत आराम देगा। सेकंड चीज़ आप कर सकती हैं एज ए टीदर आप गाजर भी दे सकते हैं बच्चे को, गाजर के स्टिक्स दे दीजिए छील के। और क्या कर सकती हैं आप, बच्चों के जबड़ों की मसाज कर सकती हैं। गम्स के मसाज के लिए आपको करना क्या है कि अपना जो फिंगर है, अपने इस फिंगर को, इंडेक्स फिंगर को अच्छे से वॉश कर लें, एक साफ कपड़े से वाइप कर लें अच्छे से, और उसके बाद इसको सिंपल ऐसे हाथ को अंदर डाल के उसके गम्स को जो है अच्छे से मसाज कर हर साइड पे धीरे धीरे राउंड राउंड फॉर्म में, तो उससे क्या है बच्चे को आराम मिलेगा। आपकी फिंगर्स भी बीच बीच में वो दबाएगा तो आपको भी पता चलेगा कि बच्चे की teething कैसे हो रही है। और क्या कर सकते हैं, बच्चे का ये जो एरिया है इसको ऐसे ऐसे हल्के हाथों से आप मसाज कर सकती हैं, ये पूरा बाहर से गम्स का एरिया बाहर से मसाज कर सकती हैं। गम्स के मसाज के साथ साथ हमें भी जब दांत हमारे आते तो यहाँ दर्द होता है, तो ये सोच के ये एरिया बच्चे का कनपट्टी तक का पूरा कान के पीछे तक इसको हल्का हल्का मसाज कर सकती हैं आप। आ, बच्चों के जो पैर हैं उन पे भी मसाज करने से बच्चों को आराम मिलता है। पैर के तलवों को अच्छे से रब करें और अंगूठे से अपने हल्का हल्का नीचे से ऊपर की तरफ, फिंगर्स की तरफ, टो फिंगर्स की तरफ जो है मसाज करें, हील से लेके टो तक। कहते हैं कि तिलिस्मी मोती, ये देख लीजिए डब्बा आप अच्छे से, ये किसी भी पंसारी की दुकान पे मिल सकता है आपके यहाँ, या फिर आप आ, किसी भी केमिस्ट से पता कर सकते हैं। अगर वहाँ नहीं मिलता है तो ऑनलाइन भी आजकल ये चीज़ें अवेलेबल है। ऐसा मानते हैं कि इस तिलिस्मी मोती को अगर जोड़ों में बच्चों को पहनाया जाए तो उससे भी आराम मिलता है। इसके अंदर ही एक ब्लैक कलर का धागा आता है, उसमें बच्चों को पहनाते हैं डाल के, यहाँ स्किन से टच करना चाहिए तो उससे भी आराम मिलता है। बाकी मुझे इसका बहुत आइडिया नहीं है, मैंने अपने बच्चे को पहनाया था, बट इसका कितना असर हुआ उस पर ये मैं नहीं कह सकती हूँ। लेकिन मैंने किसी भी प्रकार की मेडिसिन अपने बच्चे को नहीं दी थी। हालांकि कैल्शियम की गोलियां आती हैं, होम्योपैथिक दवाइयाँ आती हैं और ईज आउट करने के लिए इस फेज को, बट मेरा मानना है कि ये नेचुरल प्रोसेस है। मेरे डॉक्टर ने भी मुझे यही बताया था कि ऐसा होना ही है, ये फेजेस हर पर्सन के लाइफ में आते हैं और ये नेचुरल है, ये होना ही है, कम बेस सबको ये प्रॉब्लम्स होनी ही होनी है। हाँ, आप ईज आउट कर सकते हो बच्चे को। इस दौरान आपने क्या करना है as a parent, as a mother, आपको क्या करना है कि पेशेंस रखना है, बच्चे के चिड़चिड़ेपन पे भी पेशेंस रखना है, उसके सारे नखरे प्यार से उठाना है ताकि बच्चे को ज़्यादा तकलीफ ना हो।